दोस्तों, इंडिया के अंदर रियलमी ने लेटेस्ट बजट फ़ोन लॉन्च कर दिया रियलमी का C33। तो सी तैंतीस इस वीडियो में मैं इसको Unboxing करके दोस्तों आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं और ये रियलमी का लेटेस्ट बजट फ़ोन आपके लिए कैसा रहेगा। तो अगर आप एक स्मार्टफोन खरीदने की सोच रहे हैं दोस्तों नौ दस हज़ार के बजट में, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसका प्राइस है दोस्तों नौ हज़ार, तीन जी बी बत्तीस जी बी वाले वेरिएंट का और चार जी बी चौंसठ जी बी आपको मिल जाएगा दस हज़ार का। तो दोस्तों ये नौ हज़ार से शुरू है, दस हज़ार का आपको दूसरा वेरिएंट मिल जाता है। अगर आपको चार जी बी रैम चाहिए चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ। ऑनलाइन कई बार दोस्तों सेल भी लग जाती है, फ़ोन्स के रेट कम हो जाते हैं। लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, हो सकता है आपको और भी सस्ता मिल जाए। चलिए देखते हैं दोस्तों नए रियलमी के C33 के साथ क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स में सिम इजेक्टर टूल, अंदर यूज़र मैनुअल है, कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। इसके बाद मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर और इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा कमाल का है दोस्तों, अभी देखेंगे। बाकी इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती, क्वालिटी आपको केबल की सही मिल जाती है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर दोस्तों आपको आउटपुट मिल जाता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल दस वोल्ट का ही चार्जर है, चार्जर आपको फास्ट नहीं दिया गया इसके साथ, आपको सिंपल टेन वोल्ट का ही मिलता है। अगर एटीन वोल्ट का चार्जर होता बॉक्स के अंदर तो काफ़ी बढ़िया रहता और बॉक्स में कवर भी होता तो और ज़्यादा अच्छा हो जाता। तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो तो आपको नॉर्मली मिल जाते हैं, रेट के हिसाब से बॉक्स के अंदर आपको कंटेंट्स एवरेज ही मिलते हैं। अगर टाइप सी केबल और चार्जर फास्ट होता तो बहुत ही कमाल का रहता। चलिए बात कर लेते हैं अब दोस्तों इसके इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस फ़ोन के अंदर आपको सबसे बड़ी खूबी मिल जाती है, इसका डिज़ाइन। दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरे पास है गोल्ड टाइप के कलर में, इसके अंदर आपको बहुत सारे स्टार्स इफेक्ट दिए गए हैं, चमकीले टाइप के देखने को मिल जाती हैं और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी डिज़ाइन है। नो डाउट दोस्तों इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, लुक वाइज तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, प्लास्टिक के टाइप का है, वैसे सॉफ्ट फिनिश में मिलता है और साइडों से फ्रेम जो है आपको स्क्वायर शेप में मिल जाता है। बाकी दोस्तों बैक पैनल जो है बिल्कुल फ्लैट है, रेनबो कलर्स के इफेक्ट भी दिए गए हैं और दोस्तों लाइनिंग्स भी कुछ इस तरीके से आपको मिल जाती हैं। जब आप इसको मूव करेंगे लाइट के अंदर तो दोस्तों ये लाइनिंग्स भी मूव होगी, जिस वजह से जो है दोस्तों इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो दोस्तों डिज़ाइन को तो बिल्कुल लेकर जो है ये फ़ोन एक नंबर है, आपको डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिया गया है। लुक वाइज आप देख सकते हैं, ऐसा कलर भी आपको जो है और दूसरे स्मार्टफोन्स में देखने को नहीं मिलता इस बजट के अंदर। तो लुक वाइज तो दोस्तों डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लाइनिंग्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही हैं, काफ़ी ज़्यादा शाइनी है और जो आपको स्टार्स इफेक्ट दिए गए हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगते हैं इसके बैक पैनल पे। जब आप इसको पास से देखेंगे, कैमरे भी आपको कुछ इस तरीके से डिज़ाइन में सिंपल दो दिए गए हैं जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं, थोड़े सिंपल और काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। रेनबो कलर्स के इफेक्ट भी मिल जाते हैं, जिस वजह से इसके अंदर आपको और दूसरे कलर्स के इफेक्ट भी दिए गए हैं। तो दोस्तों डिज़ाइन को लेकर पर्सनली मुझे ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगा इसके प्राइस को देखते हुए नौ हज़ार दस हज़ार और दूसरे कलर्स में भी अवेलेबल हैं, तो आप चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। इसमें ब्लू कलर भी आता है और दोस्तों ब्लैक टाइप का भी। इसी के साथ दोस्तों अब इसको ऑन कर लेते हैं, देखते हैं इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है वो कैसे मिलती है।
बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है। डिस्प्ले का जो साइज़ मिलता है दोस्तों वो इसके अंदर आपको मिल जाता है सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ का। तो साढ़े छः इंच की डिस्प्ले, डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी बढ़िया दिया गया है, काफ़ी बड़ा आपको मिल जाता है। अगर आपको बड़े स्मार्टफोन्स पसंद हैं तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर दोस्तों आपको Realme UI का एस एडिशन दिया गया है, तो थोड़ा डिफरेंट है और चलाने में काफ़ी अच्छा भी लगता है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है या फिर नहीं, उसको चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों डिस्प्ले के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको नहीं दिया गया, नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का ही मिलता है। अगर रिफ्रेश रेट और ज़्यादा होता तो चलाने में और ज़्यादा स्मूथ लगता, तो वो चीज़ तो इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है वो देख लेते हैं दोस्तों। तो डिज़ाइन तो है नॉच वाला दोस्तों, थोड़ा सिंपल ही डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले का। एजेस बेजल्स भी आपको नॉर्मल मिल जाते हैं काफ़ी कम। और दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो तो इसके अंदर आपको बहुत ही कमाल के दिए गए हैं। ब्राइटनेस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, डिस्प्ले के कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। तो दोस्तों डिस्प्ले का साइज़, डिज़ाइन तो वैसे नॉर्मल है, बाकी दोस्तों क्वालिटी जो है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो ओवरऑल दोस्तों डिस्प्ले को लेकर ये फ़ोन मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, क्योंकि कलर्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो चीज़ इसके अंदर आपको अच्छी ही दी गई है। इस एंगल से भी दोस्तों करीब से मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है। फ्रेम जो है साइडों से स्क्वायर शेप में है तो काफ़ी फ्लैट लगता है बैक पैनल इसका। लेफ्ट साइड पर आपको इस तरफ सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ ये है दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर आप। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। नीचे की साइड से दोस्तों आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको नहीं दिया गया, USB to micro USB cable मिलती है इसके साथ। Charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है नीचे की तरफ। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है। दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। बैक पैनल पे नहीं है इस बजट में तो काफ़ी अच्छा है। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिजाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। फिंगरप्रिंट स्कैनर की दोस्तों जो स्पीड आपको मिलती है वो मैं आपको चेक करवा देता हूं दोस्तों, आप देख सकते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। इस चीज़ को लेकर कोई भी दिक्कत इस फ़ोन में नहीं लग रही। और फेस अनलॉक का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, वो भी दोस्तों जो है काफ़ी अच्छे से ही काम कर रहा है। तो दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक दोनों ही काफ़ी बढ़िया से काम कर रहे हैं। स्पीड को लेकर कोई भी दिक्कत इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। अब दोस्तों अगर आप इस फ़ोन को खरीदते हैं दस हज़ार का, तो इसके अंदर आपको मिल जाती है चार G B RAM, four G B RAM, sixty four G B की इंटरनल स्टोरेज, तो चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। और दोस्तों मेरे पास ये चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज वाला ही वेरिएंट है, जिसका प्राइस है दस हज़ार। स्टोरेज चेक कर लेते हैं, इसके अंदर आपको फ्री स्टोरेज कितनी मिल जाती है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो फ्री स्टोरेज मिलती है वो मिलती है चौंसठ जी बी में से उनचास जी बी के आसपास, तो around forty nine G B जो है इसके अंदर आपको फ्री मिल जाती है। पंद्रह जी बी के आसपास पहले से ही यूज्ड है। तो दोस्तों नॉर्मल आपको मिल जाती है इस चीज़ में, ये फ़ोन ठीक ठाक है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है कौन सा वर्जन मिलता है उसको चेक कर लेते हैं। बाकी दोस्तों और स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन 12 मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों बात करें इसकी बैटरी के बारे में, तो बैटरी इसके अंदर आपको दोस्तों दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों नॉर्मल यूज़ के अंदर बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं लग रही। चलिए इसको रिस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि ये जो है कितना टाइम लगाता है रीस्टार्ट होने में। वैसे दोस्तों रीस्टार्ट का जो पैटर्न है अब थोड़ा चेंज हो चुका है, जैसा आप जो है पावर का बटन लॉन्ग प्रेस करते थे तो दोस्तों ये रीस्टार्ट ऐसे नहीं होता, अब रियलमी के फ़ोन्स में अपडेट आ चुका है। और इसके अंदर जो है दोस्तों अगर आप ऊपर का वॉल्यूम का अप बटन और पावर का बटन एक साथ प्रेस करेंगे एक साथ, तो power button volume up button जो है एक साथ आप प्रेस करेंगे और दोस्तों लॉन्ग प्रेस नहीं करना तो उससे जो है रीस्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा। बाकी दोस्तों बात करें इसको प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको यूनिसॉक का Tiger T six one two processor दिया गया है। अब दोस्तों बजट के हिसाब से इसके अंदर आपको प्रोसेसर फिर भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं, थोड़ी बहुत गेमिंग आपको करनी है तो दोस्तों बजट के हिसाब से इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इस चीज़ को लेकर आपको इसके अंदर दिक्कत नहीं होगी। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको फिर भी परफॉर्मेंस सही दी गई है, ऐसा नहीं है कि इसके अंदर आपको प्रोसेसर इतना बढ़िया नहीं दिया गया जो और दूसरे फ़ोन्स के अंदर आपको देखने को मिल जाता है इस बजट के अंदर। तो नौ दस हज़ार के हिसाब से दोस्तों इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस सही मिल जाती है, प्रोसेसर इसके अंदर आपको अच्छा ही दिया गया है। बाकी रीस्टार्ट टाइम दोस्तों आप देख सकते हैं इतना टाइम लगा रीस्टार्ट होने में इसको। कुछ एप्लीकेशंस भी ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे जो है इसमें स्पीड आपको देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों डे टू डे यूज़ के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी के साथ मैसेजेस ओपन कर लेते हैं तो ये भी काफ़ी स्पीड में ही ओपन हुए। गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको नॉर्मली स्पीड देखने को मिलती है, कोई दिक्कत ऐसा नहीं लग रहा कि बहुत फ़ोन जो है लैग हो रहा है, तो ऐसी चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती। थोड़े बहुत आप हैवी यूज़र हैं तो इस चीज़ को लेकर भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको बैक साइड पर जो मेन कैमरा दिया गया है वो मिलता है दोस्तों फिफ्टी एम पी पचास मेगापिक्सल। अब दोस्तों परफॉर्मेंस जो आपको मिलती है कैमरे की उसको चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों फिर भी रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको कैमरा अच्छा दिया गया है। इमेज की जो दोस्तों क्वालिटी है, जो डिटेल्स हैं वो वैसे मुझे काफ़ी बढ़िया लग रही हैं। जूम इन करने के बाद दोस्तों जो जो है डिटेल्स हैं वो काफ़ी बढ़िया ही लग रही हैं, ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत लग रही है कलर्स को लेकर। अब आजकल दोस्तों स्मार्टफोन्स जो है कम से कम बढ़िया फ़ोन्स जो है पंद्रह हज़ार के बजट में आपको देखने को मिलते हैं, दस हज़ार के बजट में बहुत ही कम फ़ोन्स आते हैं। तो दोस्तों उसके हिसाब से देखा जाए तो दस हज़ार में इसके अंदर आपको कैमरा फिर भी सही दिया गया है, ऐसा नहीं है कि बहुत ख़राब है, तो वो चीज़ तो नहीं है दोस्तों, नॉर्मल आपको मिल जाता है। बाकी अगर आपको कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो आप थोड़ा अपना बजट बढ़ा के बारह तेरह हज़ार के बजट में दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं। चैनल में काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं दूसरे स्मार्टफोन्स की, चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं रियलमी के लेटेस्ट C33 के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो दोस्तों कुछ चीज़ें तो मुझे इसके अंदर एवरेज लगी, जैसे टाइप सी केबल नहीं दी गई, चार्जर फास्ट नहीं है, तो दोस्तों ये चीज़ें तो मुझे काफ़ी ज़्यादा एवरेज लगी इसके अंदर। बाकी कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़िया भी हैं, जैसे दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया, कलर्स ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और डिज़ाइन तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। बैटरी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, कैमरा भी अच्छा दिया गया है, रैम और स्टोरेज भी सही मिल जाती है दोस्तों, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी साइड में है और परफॉर्मेंस भी बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों खूबियाँ वैसे इसके अंदर आपको ज़्यादा ही मिल जाती हैं प्राइस पॉइंट को देखते हुए। इस बजट में आजकल वैसे आपको ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स देखने को नहीं मिलते, फिर भी दोस्तों जो है कमियाँ तो आपको हर चीज़ में देखने को मिलती हैं, परफेक्ट तो कोई सा भी फ़ोन नहीं होता।
वैसे पर्सनली मुझे ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये लेटेस्ट C33 Realme का कैसा लगा कैसा नहीं कम बजट में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और दोस्तों ऑनलाइन कई बार सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, हो सकता है आपको और भी ज़्यादा सस्ता मिल जाए कम रेट में। तो ऑनलाइन दोस्तों सेल लग जाती है, लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।